तो दोस्तों आज का वीडियो है एक Smartwatch के ऊपर। तो देखिए इसका बैटरी जो है पूरा ख़राब हो गया है, फूल गया है। तो दोस्तों ये डैमेज हो गया। तो ये बैटरी जो है हर जगह नहीं मिलता है, तो हम इसमें क्या करेंगे, ये Bluetooth वाला जो बैटरी है वही इसके अंदर इंस्टॉल करेंगे दोस्तों। देखिए ये Bluetooth वाला बैटरी है। तो इसका जो बैटरी रहता है दोस्तों 380 मिली एम्पियर का रहता है दोस्तों। तो आप उससे थोड़ा ज़्यादा मिलेगा तो वो भी लगा सकते हो, और हम इसमें Bluetooth वाला लगाएंगे। तो देखिए इसका जो सर्किट है दोस्तों उसको हमको खोल लेना है। दोनों तरफ का जो सोल्डर लगा हुआ है नेगेटिव और पॉजिटिव का। तो देखिए मैं इस सर्किट में दिखा दे रहा हूँ, इसमें दोनों साइड का जो है नेगेटिव पॉजिटिव का मार्क किया हुआ है। देखिए ये दोनों साइड में नेगेटिव और पॉजिटिव का। तो दोस्तों ये बैटरी जो है हर जगह नहीं मिलता है आसानी से, और दुकान में भी नहीं मिलता है दोस्तों, तो बहुत ही मुश्किल होता है। लेकिन ये Bluetooth वाला बैटरी आपको हर जगह मिल जाएगा, कोई भी शॉप में मिल जाएगा। तो अगर ये Bluetooth वाला बैटरी आपको मिल जाता है तो इसको आप आ, इस बैटरी के अंदर, ये बैटरी का जो ढांचा है उसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो उसी के बारे में एक वीडियो है दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखते रहिए दोस्तों। और जो भी नया बंदा मेरा चैनल को देख रहे हो और ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और वीडियो को शेयर कर दो दोस्तों, क्योंकि मैं हर टाइम नया नया वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए ये जो बैटरी हम लगाएंगे इसका भी एक सर्किट लगा हुआ है, तो इसको भी हम खोल लेंगे। तो देखिए खोल लिया हूँ। और ये दोस्तों ये बैटरी का जो पिन है ऊपर में जो थोड़ा सा रहता है अलग सा थोड़ा पिन सील किया हुआ, तो वो सोल्डर होता है। उसके बाद जो रहता है एल्यूमिनियम का दोस्तों फॉइल रहता है। तो इसका जो दोनों नेगेटिव और पॉजिटिव वाला पिन है उसको ज़्यादा मत मरोड़ो, तो क्या होगा वो कट जाएगा। तो मैंने बैटरी का जो है नेगेटिव हिस्सा को देखिए मार्क कर दिया, तो आप लोगों को समझने में आसानी होगा। और देखिए अभी इस सर्किट को हम बैठाएंगे, बैटरी कैसे बैठेगा ये Smartwatch के ऊपर, इसके अंदर बैठेगा दोस्तों। तो उसी हिसाब से हम सर्किट को लगाएंगे।
तो battery का जो नेगेटिव हिस्सा है उसको तो हमने मार्क कर दिया। अभी देखिए जो सर्किट में नेगेटिव वाला हिस्सा है उसके साथ battery का नेगेटिव वाला हिस्सा हम जोड़ेंगे और पॉजिटिव के साथ पॉजिटिव वाला हिस्सा हम जोड़ देंगे। तो जोड़ने के बाद ये सर्किट को थोड़ा सा मोड़ के battery के ऊपर बैठा देंगे दोस्तों। तो देखिए इसका नेगेटिव और पॉजिटिव हमने देख लिया है, ऐसे बैठेगा। तो उसके बाद हम इसको पलट देंगे। तो बहुत ही आसान है दोस्तों, अगर वीडियो को ध्यान से आप लोग देख लेते हो तो आसानी से इसको कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ये वाला battery थोड़ा सा ज़्यादा लंबा है, इसके लिए और एक काम हमको करना पड़ेगा इसको ढांचे के अंदर बैठाने के लिए। तो वीडियो को आगे देखते रहिए, पता चल जाएगा दोस्तों कि इसको कैसे हम battery का जो ढांचा है उसके अंदर डालेंगे। तो देखिए हमने जो है सर्किट को लगा दिया है। आप जो है ढांचे के अंदर इसको बैठाना है दोस्तों। तो ये थोड़ा मुश्किल है बैठाने में, क्योंकि मेरा वाला battery थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है दोस्तों, दो तीन मिलीमीटर थोड़ा ज़्यादा बड़ा है। तो देखिए ये आसानी से आ नहीं रहा है, तो कोई बात नहीं, ट्वीज़र के मदद से हम थोड़ा सर्किट को आगे के तरफ हम पुश कर देंगे। तो देखिए बैठ गया पिन जो है। अभी देखिए पीछे वा, पिछले वाला हिस्सा जो है वो अंदर जा नहीं रहा है, तो क्यों जा नहीं रहा है वो हम दिखाएंगे। battery का जो ढांचा है उसका पिछले हिस्से में थोड़ा उभार सा है दोस्तों प्लास्टिक, तो उसको हमको आयरन के मदद से उसको सपट करना है दोस्तों। देखिए हम इसको आयरन के मदद से थोड़ा पतला कर देंगे प्लास्टिक को, और नाइफ के मदद से इसको स्मूथ कर देंगे। उसके बाद आसानी से battery इसमें बैठ जाएगा। तो देखिए इसमें थोड़ा ज़्यादा हमको दिख रहा है, हम दोनों तरफ से इस प्लास्टिक को काट भी सकते हैं दोस्तों, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा उसमें। तो हम काटेंगे नहीं, बिना काट के ही हो जाएगा। तो देखिए लगभग मेरा जो है सेट हो गया। अब इसको हम थोड़ा देख लेंगे। ये वाला बैट थोड़ा मतलब चौड़ा में थोड़ा कम है, तो कोई बात नहीं, हम इसके ऊपर सेलो टेप लगा के ढांचे के साथ battery को अच्छे से पैक कर लेंगे। तो देखिए पैक हो गया।
तो आप क्या करेंगे दोस्तों, जो डबल टेप मिलता है दोस्तों, उसको बैटरी के ऊपर हम चिपकाएंगे। इसका जो बैटरी का जो कवर है दोस्तों, प्लास्टिक वाला या कागज़ वाला, उसको हम चिपकाएंगे इसके ऊपर, जो पहले वाला बैटरी में था। तो डबल टेप के ऊपर आसानी से वो चिपक जाएगा। तो देखिए मैंने दो डबल टेप लगा दिया है दोनों साइड में। तो देखिए ऐसे लगा के आप डबल टेप को काट लीजिए। अब इस डबल टेप को हम अच्छे से इसमें चिपकाएंगे, उसके बाद इसको हटा देंगे हम ऊपर वाला हिस्से को। तो हमारा डबल टेप जो है वो जुड़ा रहेगा बैटरी के बॉडी के साथ। देखिए इसको हम ऐसे चिपकाएंगे, क्योंकि इसके ऊपर जो पहले वाला बैटरी था उसका जो कागज़ है उसको हम इसके ऊपर चिपकाएंगे तो नया बैटरी जैसे ही दिखेगा। तो उसमें पॉजिटिव और नेगेटिव का भी मार्क किया हुआ है दोस्तों, तो उसको देख के हम इसको ऐसे बैठा देंगे। देखिए ऐसे इसको सीधा करके अच्छे से अपने हिसाब से इसको बैठाइए। तो देखिए ये हमारा जो कवर है दोस्तों बैटरी का, वो हमने अच्छे से इसके ऊपर बैठा दिया है। तो दोस्तों अभी और एक काम है, जो मैंने सेलो टेप लगाया था बैटरी का जो तीनों पिन है दोस्तों उसके ऊपर, तो अभी हमको वो सेलो टेप भी हटाना है। तो आयरन के मदद से हम थोड़ा थोड़ा करके सेलो टेप को पिघल देंगे, उसके बाद आसानी से सेलो टेप जो है वो निकल जाएगा। तो हमारा जो बैटरी पिन है वो ओपन हो जाएगा। अभी देखिए कनेक्शन के लिए देखिए ऐसे हटा देंगे सेलो टेप को। तो लगभग मेरा बैटरी जो है दोस्तों वो तैयार हो गया। तो आप देखिए इसके अंदर हम बैटरी को डालेंगे और इसको चार्ज करके भी दिखाएंगे और इसको ऑन करके भी हम दिखाएंगे, चेक करेंगे कि सही से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, इस बैटरी से चलेगा कि नहीं चलेगा, और भी हमको देखना है दोस्तों। देखिए इसके पिछले हिस्से में थोड़ा मोटा है, इसको भी हम आयरन के मदद से थोड़ा पतला कर देंगे। तो दोस्तों ये मुश्किल ऐसा आ रहा है क्योंकि मैंने जो बैटरी लगाया है वो थोड़ा सा आ, साइज में थोड़ा सा बड़ा है, तो इसी कारण ये दिक्कत हो रहा है दोस्तों। क्योंकि मैं तो ये बैटरी देख के नहीं लाया था, तो मेरे पास ये ब्लूटूथ वाला बैटरी था दोस्तों, तो कस्टमर ने लेके आया था, उसको चाहिए, इसीलिए हमने इसको लगा रहा हूँ दोस्तों इसी को। तो थोड़ा मेहनत तो हो रहा है दोस्तों, अगर आप इसका साइज देख के बैटरी ख़रीदोगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा और भी आसानी से ये बैठ जाएगा। तो देखिए इसका जो प्लास्टिक का ऊपर वाला हिस्सा है वो हम नाइफ के मदद से सेव कर देंगे कि बैटरी आसानी से smartwatch के अंदर बैठ जाए दोस्तों। तो देखिए मैं फिर से smartwatch के ऊपर जो बैटरी को हम बैठा दिया है। तो देखिए अभी आसानी से बैठ गया है दोस्तों। अब हम चार्जर डाल के देखेंगे इसका Charging सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है दोस्तों। तो देखिए अभी तो बैटरी में शायद कम चार्ज है। तो देखिए मेरा जो smartwatch है वो चार्ज होने लगा है दोस्तों। तो देखिए ऐसे इसका Charging होता है। तो अब थोड़ा देर हम इसको चार्ज में रखेंगे, उसके बाद हम इसको ऑन करेंगे दोस्तों। ऑन करके देखेंगे कि सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। नहीं तो हमको इसमें दूसरा बैटरी जो है वो लगाना पड़ेगा ज़्यादा एम एच का। तो देखिए मेरा जो है smartwatch वो ऑन हो गया दोस्तों। तो अभी इसमें देखिए काम भी हो रहा है इसके अंदर सही से। तो देखिए इसका हर एक बटन काम कर रहा है, स्क्रीन भी काम कर रहा है दोस्तों। तो दोस्तों आपके पास अगर ऐसा वॉच रहता है, इसका बैटरी नहीं मिलता है, तो आप आसानी से Bluetooth वाला बैटरी इसमें इंस्टॉल कर सकते हो। तो okay, thank you watching my video.